एक, अगर आपको दूध फटने की चिंता हो तो दूध में आधा चम्मच सोडा पाउडर या एक इलायची डालकर दूध को उबाल दें, ऐसा करने से दूध नहीं फटेगा। दो, दाल बनाते समय दाल में थोड़ा तेल डालने से दाल बढ़िया तरह से पकती है। तीन, बादाम के छिलके को उतारने के लिए बादाम को थोड़ी देर पानी में उबाल, छिलके आसानी से निकल जाएंगे। चार, आटा गूंथने के बाद आटे पर सरसों का तेल या घी लगाने पर आटा ज़्यादा देर तक नर्म रहेगा और पपड़ी नहीं जमेगी। पाँच, पोछा लगाते समय पानी में थोड़ा सा नमक मिला दें, ऐसा करने से कीड़े मकोड़े नहीं आते और घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है। छह, दाल या सब्जी में हींग को तड़के में ना डालें, क्योंकि तड़के के साथ डालने पर हींग जल जाती है। हींग को ऊपर से डालें, इससे स्वाद और पाचन शक्ति दोनों बढ़ती है। सात, दही बड़ा बनाते समय पीसी दाल में थोड़ी सूजी मिलाने से बड़े नर्म बनते हैं। आठ, आम का अचार बनाते समय आम की फाकों में हल्दी और नमक लगाकर रखने के बाद इसमें तीन चार चम्मच चीनी पीसकर डालने से अचार की रंगत खराब नहीं होती और अचार में मौजूद पानी भी सूख जाता है। नौ, आलू की टिकिया बनाते समय उसमें थोड़ा सा अरारोट मिला लें, टिकिया कुरकुरी बनेगी। दस, चावल को कीड़ों से बचाने के लिए चावल में लहसुन, सूखी लाल मिर्च और लौंग रखें। ग्यारह, अगर धनिया मुरझा गया है तो उसके जड़ को पानी में डुबोकर रखने से धनिया फिर से ताज़ा हो जाता है। बारह, अगर कांच की कोई वस्तु टूट गई है तो उसके बारीक टुकड़ों को उठाने के लिए गीली रुई का इस्तेमाल करें, इससे कांच चुभने का डर नहीं रहेगा। तेरह, पालक बनाते समय पालक में एक चम्मच चीनी डालने से पालक का हरा रंग बरकरार रहता है। चौदह, चावल बनाते समय पानी में थोड़ा घी या तेल डालने से चावल आपस में नहीं चिपकते। पंद्रह, सब्जियों को काटने से पहले धोने पर उनकी पौष्टिकता बरकरार रहती है। सोलह, चने और मटर की दाल को पानी में तीन चार घंटे भिगोकर रखने से दाल जल्दी गलती है। सत्रह, प्याज को काटने से पहले थोड़ी देर पानी में रख दें, ऐसा करने से प्याज काटते समय आंखों में नहीं लगेगा। अठारह, पराठा बना बनाते समय आटे में उबला आलू कद्दूकस करके मिलाने से पराठे का टेस्ट बढ़ जाता है। उन्नीस, पूरी बनाते समय आटे में थोड़ा सा सूजी या चावल का आटा मिलाने से पूरियां खस्ता बनती है। बीस, पकोड़े बनाते समय बेसन में एक चम्मच अरारोट और थोड़ा सा गर्म तेल मिलाने से पकोड़े टेस्टी और कुरकुरे बनते हैं।